अचानक से मौसम ने करवट बदल ली है। लोगों को अब ठंड का एहसास होने लगा है। दरअसल नवरात्रि के बीच दिल्ली समेत उत्तर भारत में मौसम का मिजाज बदला हुआ है और मौसम विभाग ने कई राज्यों में 17 अक्टूबर तक बारिश की आशंका जताई है। कुछ इलाकों में मौसम बारिश का बना भी हुआ है, छुटपुट बारिश भी हो रही है। आईएमडी ने उत्तर भारत के अलावा दक्षिण भारत के भी कई राज्यों में बारिश को लेकर हाई अलर्ट जारी किया। इसके साथ ही उत्तराखंड में भी मौसम करवट बदलने लगा है और बर्फबारी शुरू हो गई है। केदारनाथ धाम में रविवार को सीजन की पहली बर्फबारी हुई। बता दें कि मौसम विभाग ने उत्तर और दक्षिण भारत के कई राज्यों में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया है, जिसमें जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, हरियाणा, चंडीगढ़ और पंजाब में हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। इसके अलावा यूपी और राजस्थान के कुछ इलाकों में बारिश का मौसम बना हुआ है, रिमझिम बारिश भी हो रही है। मौसम विभाग ने दक्षिण भारत में भी बारिश को लेकर चेतावनी जारी की और बताया कि तमिलनाडु, पुडुचेरी और केरल में 17 अक्टूबर तक तेज बारिश के आसार हैं। लेकिन सर्दी शुरू होने से पहले ही दिल्ली में हवा प्रदूषित हो गई है और वायु गुणवत्ता सूचकांक यानी कि एक्यूआई खराब श्रेणी में बना हुआ है। आपको बता दें कि दिल्ली का 24 घंटे का एक्यूआई रविवार शाम 7 बजे तक 228 दर्ज किया गया है, जो खराब श्रेणी में आता है। बता दें कि 0 से 50 के बीच एक्यूआई को अच्छा, इक्यावन से 100 के बीच संतोषजनक, 101 से 200 के बीच मध्यम, 201 से 300 के बीच खराब और 301 से 400 के बीच बहुत खराब और 401 से 500 के बीच गंभीर श्रेणी माना जाता है। उसके साथ ही उत्तराखंड में ठंड बढ़ गई है। केदारनाथ समेत उसके आसपास की ऊंची पहाड़ियों पर बारिश और बर्फबारी से इलाके में ठंड बढ़ गई है। केदारनाथ में पिछले कुछ दिनों से मौसम खराब है, जिससे सर्दी बढ़ी हुई है। रविवार को केदारपुरी में बारिश, ओलावृष्टि और फिर हल्की बर्फ गिरने से मौसम और सर्द हो गया है। देहरादून मौसम केंद्र ने प्रदेश के अधिकांश जिलों में सोमवार को कहीं-कहीं गर्जना के साथ आकाशीय बिजली के चमकने, ओलावृष्टि का अनुमान जताया था और ऐसी ही तस्वीरें नजर भी आ रही हैं। यानी ये कहा जा सकता है कि नवरात्र में ही बर्फबारी पड़नी शुरू हो गई है और ठंड का एहसास होने लगा है।